हाँ जी, तो क्या हाल है आपके? मैं सुमित कुमार एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं। बहुत इंपॉर्टेंट इस वीडियो में मैंने IMU CET के ऊपर कुछ वीडियोस बनाई जिसमें बच्चों के रिस्पॉन्सेज बहुत अच्छे थे कि सर हमें अभी तक पता नहीं था इस अपॉर्चुनिटी के बारे में। कुछ लोग अब कंफ्यूज हो गए कि सर हमें इस ऑप्शन में जाना चाहिए, नहीं जाना चाहिए, कैसा है, क्या करियर प्रोस्पेक्ट्स है। तो आज मैं इस वीडियो में आपकी सारी डाउट्स क्लियर करने वाला हूं कि ये ऑप्शन आपके लिए ठीक है या नहीं है, क्या क्या चीजें हैं, क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कितना पैसा चाहिए से लेके सब कुछ। ठीक है जी, वीडियो को एंड तक देखना, आपको जरूर संतुष्टि मिलेगी। अगर एक चीज और वीडियो का स्टार्टिंग में बता रहा हूं, अगर आप लोग इंटरेस्टेड हुए तो मैं यूट्यूब पे फ्री कोर्स में निकाल दूंगा IMU CET के। ठीक है, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी मिली इसलिए मैंने वीडियो बनाई कि भाई बच्चे के लिए एक अच्छा करियर प्रोस्पेक्ट्स है, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। ठीक है, सबसे पहले तो इस बात को समझने की कोशिश कीजिए कि बहुत सारे करियर प्रोस्पेक्ट्स होते हैं, not necessarily हर बच्चे को हर करियर प्रोस्पेक्ट्स अच्छा ही लगे। ये मुझे अच्छा लगा, आपके लिए मुझे सही चीज लगी इसलिए मैंने बताया है। क्या जब बच्चा डिफेंस की तैयारी करता है तो उसको बहुत बार वो चीज नहीं मिल पाती है, तो नॉर्मल कॉलेज में उसके लिए मुश्किल हो जाता है। मर्चेंट नेवी या फिर इंडियन मैरीटाइम यूनिवर्सिटी कुछ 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 डिफेंस वाली फील देती है। किसी भी एंगल से मैं ये नहीं कह रहा कि दिस इज बेटर देन अपनी आर्मी नेवी एयरफोर्स, ऐसा नहीं है भाई। ऑब्वियस सी बात है, आर्म फोर्सेस आर्म फोर्सेस ही हैं, अगर वहां पे हो जाता है तो उससे बेस्ट कुछ है ही नहीं। ये तो एक साइड बाय करियर ऑप्शन है। ठीक है, तो पहली चीज तो ये क्लियर होगी। इस इस कोर्स को कौन बच्चा कर सकता है? इस कोर्स को वो बच्चा कर सकता है जो बीटेक करने में इंटरेस्टेड है। बीटेक इन जनरल फेवरेबल होती है भाई। अब बहुत सारे एसएसबी की एंट्री ऐसी है जिसमें आप देखना नीचे लिखा हुआ आता है, लिखा हुआ होता है बीई या बीटेक डिग्री। उसमें बहुत बार तो जैसे ये तो मरीन इंजीनियरिंग कराते हैं, मरीन इंजीनियरिंग की भी वैकेंसीज आती है। बहुत बार कोई वही नहीं चाहिए, कोई फील्ड ही नहीं चाहिए, बस बीटेक की डिग्री होनी चाहिए। जैसे आपने बाई चांस ये कोस्ट गार्ड वाली एंट्री देखी हो, उसमें सीधा सीधा बीटेक होती है, किसी भी किसी भी कॉलेज से कर रखी हो। तो पहली चीज तो ये होती है कि बीटेक एक्चुअली बेनिफिशियल होती है। तो जिसको बीटेक करनी हो उसके लिए एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, because it is kind of a safe option की जॉब लगती लगती है। कुछ बच्चे इसमें कंफ्यूज हो रहे थे स्पॉन्सरशिप को लेके। बच्चे कहते सर इसमें तो पहले स्पॉन्सरशिप लेनी पड़ती है, ये वो ये वो। देखो ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए, एक है diploma, diploma in nautical science, एक वो अलग चीज है और बीटेक डिग्री अलग चीज है। अगर आप डिप्लोमा करते हो तो उसमें स्पॉन्सरशिप वाला पंगा होता है, बीटेक डिग्री में वो वाला पंगा नहीं। आप नॉर्मल एक डिग्री कर रहे हो, आपकी कैंपस प्लेसमेंट होगी आपकी डिग्री के चलते चलते ही। तो एक चीज तो ये समझ में आनी चाहिए, जो बच्चा बीटेक के लिए इंटरेस्टेड है, पहली चीज तो ये पता होनी चाहिए कि बीटेक की फीस अच्छी खासी होती है, इसलिए हर कोई बच्चा बीटेक कर नहीं सकता है। मैं खुद एक सरकारी बीटेक कॉलेज से पढ़ा हूं, एनएसआईटी हुआ करता था, आज की डेट में एनएसयूटी हो चुका है वो। मैं उस कॉलेज से पढ़ा हूं, मेरे टाइम पे फीस बस सिक्सटी फाइव थाउजेंड पर ईयर, आज की डेट में उसकी फीस इज दो लाख रुपए पर ईयर। आप अच्छी अच्छी आईआईटी जाओगे उनकी फीस भी इतनी है, काफी अच्छी महंगी डिग्री है बीटेक भाई। तो बीटेक की डिग्री सस्ती नहीं होती है।
इसमें जो आपको कैंपसेस मिल जाएंगे ना, उस कैंपस में तो फीस दो लाख पचहत्तर हजार रुपए साल की है। अगर आप प्राइवेट से करोगे तो लगभग डबल हो जाती है। तो जो उतनी अफोर्ड कर सकता है पहली चीज तो वो है। दूसरा, इस पे लोन, एजुकेशन लोन ये सब कॉमनली मिल जाते हैं, बिकॉज द रीजन इज कि बच्चे का काइंड ऑफ कंफर्म होता है कि प्लेस हो ही जाएगा। बट फिर भी आप कर सकते हो नहीं कर सकते ये आपको खुद डिसाइड करना है। क्लियरिटी होगी। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करते हैं तो ये बॉयज एंड गर्ल्स दोनों के लिए ओपन है, लेकिन नॉन मेडिकल साइंस ओनली। जो बच्चा नॉन मेडिकल साइंस का नहीं है उसके लिए this is not not the option, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो मैं आपको क्लियरिटी के साथ दिखाता हूं कि क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अलग अलग कोर्सेज के अलग अलग है। मैं अभी बीटेक वाले कोर्सेज की बता रहा हूं। आपके पास टेन प्लस टू होना चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स होना चाहिए, मिनिमम सिक्सटी परसेंट Marks होने चाहिए पीसीएम में मिला के, ठीक है, एंड फिफ्टी परसेंट Marks होने चाहिए इंग्लिश में, या तो टेंथ में या तो ट्वेल्थ में। क्लियर होगी। इसमें मिनिमम एज नहीं है, इसमें मैक्सिमम एज है। जनरल के लिए पच्चीस साल है, ओबीसी के लिए अट्ठाईस साल है, एससी एसटी के लिए तीस साल है, फीमेल के लिए यही दो दो साल बढ़ी हुई है। क्लियर हो गया। रिलैक्सेशन अगर मतलब Marks से भी रिलैक्सेशन है, इसमें रिजर्वेशन का पूरा क्राइटेरिया जैसे चलता है स्टैंडर्ड इंडियन गवर्नमेंट का, वैसे ही इसमें चलता है। फिजिकल फिटनेस में जब आप ज्वाइन करोगे तो आपको फिजिकल फिटनेस का एक मेडिकल सर्टिफिकेट देना पड़ेगा, जो उतना मुश्किल टास्क नहीं है। मुश्किल टास्क है इसमें आईज का। आईज के स्टैंडर्ड है, इसमें बेसिकली आपकी आई या तो छह बाय बारह दोनों हो वो चल जाएगी, या फिर एक छह बाय नौ और छह बाय अट्ठारह हो वो भी चल जाएगी, ठीक है। अब ये भी अलग अलग कोर्सेज की अलग अलग रिक्वायरमेंट है। ये मरीन इंजीनियरिंग की थी, दूसरे कोर्स की अलग होगी। जैसे नेवल आर्किटेक्चर की जो बीटेक है उसमें मेडिकल का कुछ नहीं है, बस एक फिजिकल फिटनेस चाहिए, ठीक है, तो वो इस वाले में कर सकता है। आईज वाला मतलब मरीन इंजीनियरिंग में है। तो ये तो हो गया मेडिकल स्टैंडर्ड्स आपके। क्लियरिटी होगी मेरे हिसाब से, इसमें कोई डाउट है नहीं। देखो ये सब बिल्कुल और अच्छे तरीके से इस चीज को डाला हुआ है, ठीक है। ये सब कुछ मैं खुद IMU CET की ऑफिशियल वेबसाइट से ही लेके बना रहा हूं। इसका जो एग्जाम अभी तक प्रपोज्ड है वो जून में प्रपोज्ड है, आठ तारीख को। इसका जो सिलेबस है बच्चे वो एनडी और जेई के सिमिलर है, मतलब दोनों में इसलिए बोल रहा हूं बिकॉज दोनों की चीजें आती हैं। जैसे जेई में पीसीएम आता है तो यहां पे बात करेंगे तो मैथमेटिक्स उस लेवल की आती है, तो मैथमेटिक्स आप ये मान लो एनडीए वाला है, फिजिक्स केमिस्ट्री मतलब क्लास ट्वेल्थ से थोड़ा सा ऊपर वाला है, इंग्लिश कॉम्पिटेटिव इंग्लिश है, एप्टीट्यूड अगेन कॉम्पिटेटिव एप्टीट्यूड है। इतना मुश्किल एग्जामिनेशन नहीं कि क्रैक हो नहीं सकता, एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इसको अवेल कर सकते हो। मैं इसके अलावा भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज की एक वीडियो बनाने वाला हूं कि आपके पास कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज एक्चुअली अवेलेबल है आफ्टर क्लास ट्वेल्थ जो आप फोकस कर सकते हो। बीटेक एक डिग्री ऐसी है जो अगर डिफेंस फोर्स में बच्चा जाना चाहता है तो उसके लिए फेवरेबल डिग्री है बीटेक। ये मैं चिल्ला चिल्ला के बता रहा हूं, तो आप इस चीज को मान लो। बट इसका मतलब ये नहीं है कि जो बीटेक नहीं करेगा उसको हो नहीं सकता। ऑब्वियस सी बात है, हो तो सकता है सीडीएस के थ्रू जाए कैसे जाएगा, बट बीटेक वाले को थोड़ी सी एज रहती है। तो वो बस मेरा इसलिए बताना काम है, करना ना करना बच्चे आपकी चॉइस है।
आई होप कि मैं इससे ज्यादा क्लैरिटी के साथ कुछ नहीं बता सकता, सब कुछ मैंने बता दिया। फिर भी कोई डाउट, कोई परेशानी हो तो मुझे बताना। अगर आप इसका फ्री कोर्स चाहते हो तो कमेंट सेक्शन भर जाना चाहिए, दोस्तों के साथ शेयर भर जाना चाहिए, तब मैं यहाँ पे फ्री कोर्स भी लॉन्च कर दूंगा। एक महीने का क्रैश कोर्स चला के we can literally achieve this. Clear है? ठीक है। एक डाउट हो रही थी, बच्चा कह रहा था सर सीडीएस वीडीएस ये सब हम दे सकते हैं, इसके बाद दे सकते हैं? बिल्कुल दे सकते हो, it is a normal degree. भाई आप डिग्री करोगे ना कहीं से, तो क्या बीटेक करने वाले सीडीएस एफकेट नहीं देते हैं? देते हैं, तो आप दे सकते हो, इसमें क्या डाउट है कि नहीं दे सकते। पैकेजेस नॉर्मली अच्छे लगते हैं, अच्छे मतलब इन टर्म्स ऑफ पैसा, अगर आप अच्छे कैंपस से जाते हो, कैंपस प्लेसमेंट और बढ़िया प्लेसमेंट होती है, ये मैं कंफर्म कर चुका हूं जो ऑलरेडी वहां बच्चे पढ़ रहे हैं उनसे। ठीक है जी, क्लियरिटी है। फिर भी कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में बता दें। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।